अब आपसे कितना टाइम हो गया मुझे बात किया हुए लास्ट टाइम वन आइस पोक टूबर 2019 आने मला है दो महिने तीन महिने में दो महिने में आ जाएगा बट टाइम भी हो गया और देखा जाए तो दस महिने कुछ होते भी नहीं है पंक लगा के उड़ गए इतनी लंबी जिन्दीगी के अंदर में पर वैसे कर देखा जाए तो इस दस महिने में कितना कुछ बदल गया एक वक्त कहते ना कि जैसे पहले हम पढ़ते थे वच्पने में इसा के पहले और इसा के बाद अभी क्या बोलेंगे वो वक्त क्या था वो करोना के पहले था और अभी करोना के साथ है भी करोना के बाद भी नहीं है अभी तो बात क्या होने वाला ये पता होने वाला है क्या होगा क्या नहीं होगा कुछ पता नहीं बहुत दिन से मैं सोच रहा था कि I should talk to you guys बहुत दिल करता था बहुत मन में एक्चा होती थी कई बार पर फिर नहीं हो पाता था बढ़ मैं बहुत दिन के बाद वापस से पनी कार में बैठा हूं वहीं बैठा हूँ जहां कर भाह से बात करता था पिछली बार सीटी यह वाली थी अपकी महतर बैठा हूँ अपने घर के सुना तो नहीं पाओगे, बट I can understand and I can relate, बहुत कुछ देखा पिछले 4-4 मेने में, in fact जब ये ख़वर आई, कि चीजे बतलने वाली हैं, और 15 मार्च को हुमारा एक सेमिनार था, जब होली पे गए थे, तब तक सब कुछ थी, इवन होली पे लोटके आने हैं, अलांकि गौर्मेंट ने, PMO ने, सोशल डिस्टेंसिंग की बाद शुरू कर दी थी, रिस्ट्रिक्शन लगने शुरू गए थे, बट सब उसको लाइट ले रहे थे, इवन हम भी ले रहे थे, इनका तो काम है, और जब हमने जेसी के स्टाहूस पे अपना प्रिव्यू किया, तो वहां उस दिन रंग भी खेला गया, को मस्ती करी सबने, अंगले मिले, उजे आकाई, बटाई आकाई, और उसके बाद से जो कहानी बदलनी चुरू हुई, तो कल्पना ने की जाए शुर रिनिंग 50, कभी नहीं देखा ये समय, बहुत से दौर देखे, बहुत कुछ आया, बहुत कुछ गया, ये वक्त कभी नहीं है, और हम इश्वर से यही दुआ करेंगे कि जल्दी निकल जाए, और ये फिर कभी नहीं है, ऐसा समय तो कभी नहीं है, पर सोचके देखो कि ये जो 4-4 मेने का पांच मेने का समय है ये कितना कुछ सिखा गया हमारे को आज मैं सुबह बात कर रहा था हमारा जो मीडिया डिस्कुशन का प्रोग्राम होता है उसमें सब इखटा होते हैं बिसनस पार्टनर से बात करते हैं और आज डिस्कुशन कतम होने के बाद जब मैं इसको समप करने के लिए आया तो सड़नली मुझे ख्याल आया एक दम से कि कल माई वन दो मुष्ट फेवरेट प्लियर जिसको मैं बहुत इज़त करता हूँ एक होता पसंद करना और एक होता इज़त करना तो मैं दिवान की किया तक पसंद भी करता हूँ बहुत इज़त करता हूँ जिसकी नाम है महिंदर सिंग दोनी माही प्यार से माही बलाते हैं कल शाम को साड़े साथ बिज़े उसे रिटार्मेंट का एनॉस्मेंट कर दिया काफी समय से क्यास लग रहे थे बातें बहुत सारी हो रही थी पर बातें ही थी हर कोई कुछ कह रहा था कोई कुछ कह रहा था मीडिया कुछ कह रहा था सब कोई सब कुछ कह रहा था पर एक शक्स है जो कुछ नहीं कह रहा था और वो था माही खुद पर कल मही ने चुप़ी तोड़ी और 31 सेकंड के डायलोग के साथ उसने सारी कहानी को पूर्ण फिरंग लगा दिया क्या है इस स्टोरी में क्या है क्रक्स इसका अगर देखो तो क्यों ये ये जी करा रहा है तो जो बात आज मैं सुबह अपने दोस्तों से कह रहा था एक्जैक्टी में वही कहने जा रहा हूँ क्या उमर है माही की जिस 39 सिर्फ 49 साल की उमर है और मैं एक सवाल पूछ रहा था सबसे आप से भी पूछता हूँ मैं 49 साल की उमर में एक शक्स अपने आपको रिटायर घोशित कर देता है और वो अकूत संपत्ती का मालिक है उसके बास इतनी संपत्ती है कि अगले 49 साल तक कुछ नहीं करेगा तो भी उसकी इंकम लाइफस्टाइल पर कोई फरक पढ़ना नहीं बलकि उ मल्टी फोल बढ़ जाएगी उसकी दो-चार पुछते है उसकी कमाई को ही खाती रहेंगी उडाती रहेंगी तो भी कोई फरक पढ़ने वार नहीं है तो एक तरफ होता और दूसरी तरफ क्या आप कुछ ऐसे लोगो जानते हो जो पिछले 49 साल से काम कर रहे है और उनके बास अगले 49 दिन का बैक अप नहीं है उनके बैंक में 49,000 रुपे एक्स्ट्रा नहीं है सर्प्लस नहीं सवाल करो अपने आप से मुझे नहीं पता हो सकता है आप भी हो मैं आपको नहीं जानता इसलिए आप डिरेक्टली मेरी बात का अगुरा भी नहीं माल सकते मैं आप पे आचे भी नहीं लगा रहा हूँ इविन मेरे परिवार में विश्तिती है चुकी बिजनस करते हैं डेली वेजर्स का है रोज गुलग में पैसे आते हैं इसलिए उतनी तंगी नहीं होती पर जो लोग नोक्री करते हैं और अगर हमारे यहां बात करो तो हमारे भी जमा खाते है अब सवाल है कि एक आदमी 49 साल की उमर में रिटायर हो जाता है और दूसरी तरफ एक व्यक्ति 49 साल तक काम करने के बाद भी 49 दिन तक बिना सेलरी के सर्वाइब नहीं कर पाता है कहां कर बढ़ है फार्मूले में कर बढ़ है या जो उसके अंदर वैलू रखने हैं उसमें कर बढ़ है A प्लस B का होल स्क्वायर हिंदुस्तान में खोलो और चाहे साओधी अर्व में खोलो अगर दोनों में वैलू सेम रख दी जाए तो रिजल्ट सेम आएगा की नहीं आएगा यहाँ पर बात समझने की यह है तो प्रॉब्लम कहा है सिद्धान तो एक ही पढ़ाता फार्मूला तो सेम पढ़कर के आये थे एजुकेशन तो सेम थी तो फिर गलती कहा हो गई गलती हो गई सिद्धान को समझने में और फार्मूले को अपलाई करने में तीन परसेंट लोग हैं दुनिया में जो कि स्किल की और टेलेंट की खाते हैं इसकिल को एक्स्ट्रीम उस लेवल पर ले जाते हैं कि वो अलामा हो जाते हैं कुद्रती टेलेंट होता है कुद्रत में कुछ ऐसा दे दिया ऐसी आवाज लेके ऐसा कंठ लेकर के ऐसा टेलेंट लेकर के पैदा हो गए तेन दुलकर के ब्रेन का साइज थोड़ा बड़ा था वो बॉल को जल्दी रीट कर लेता था वो जो एक्स्टा सेकंड का उसको एड्वांटेज मिलता था उसकी वज़े से उसने पता नहीं कित्य किर्थी मन मना दिये माइकल फेल्प्स के पंजे बड़े थे इससे वो तेरता था तो उसको पानी को कवर करने में ड्वांटेज हो जाता था उसे इन वोल्ट की टांगे लंबी थी इससे वो ट्रैक पर दोड़ता था तो उसको एक्स्टा ड्वांटेज मिल जाता था ब्ला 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 सर्जाई भूपका की बॉडी कुछ इस तरी की किती पोल वॉल्टर की जब वॉल्ट लेकर के चलता था पोल लेकर के चलता था तो उसको उसका एडवांटेज मिल जाता था नादिया को मंसी के साथ भी कुछ ऐसे ही होता था वाट बाट यू और यू और मी आमीर खान वॉल्ट के इंदर में पैदा हो गया सलमान खान सलीम खान के लड़के थे अभी शेक बचन अमिता बचन के ठीक है एगरीड तोटली एगरीड आपकी किसमत वैसी नहीं थी मेरी वैसी नहीं थी यही कमी है क्या पर सारे तो नहीं है उस तरह के